टाइल पैटर्न को पहचानना, भाग दो। इस वीडियो में हम टाइल पैटर्न को पहचानना और पैटर्न में अलग-अलग टाइल्स की पहचान करके पैटर्न को आगे बढ़ाना सीखेंगे। गर्मियों की छुट्टियों के बाद आज खुशी और महक स्कूल जाने के लिए तैयार हैं।
महक, देखो पटरी पर कितने अच्छे से टाइल्स लगाई गई हैं।
हाँ, पर यह टाइल क्या होती है?
टाइल्स मिट्टी, रबर और चूने से बने ईंटों की तरह छोटे-छोटे अलग-अलग आकार के टुकड़े होते हैं।
तुम्हें कैसे पता?
मेरे पिताजी टाइल्स लगाते हैं।
अच्छा, ये कितना अच्छा पैटर्न है। इसमें दो रंग की टाइल्स को ऐसे आड़ा लगाया गया है और इसी क्रम को बार-बार दोहराया गया है। इस पर चलना मुझे बहुत अच्छा लग रहा है।
मुझे तो तुम्हारे हेयर क्लिप का पैटर्न भी बहुत अच्छा लगा, जैसे कि काले और सफ़ेद टाइल्स का बना हो।
धन्यवाद।
अरे वाह, चलो अब स्कूल चलते हैं।
अरे देखो, गर्मियों के छुट्टियों के दौरान हमारे स्कूल को कितना अच्छा सजाया गया है।
हाँ देखो, अभी भी काम चल रहा है।
खुशी, वो देखो तुम्हारे पिताजी।
पिताजी, आपने ये टाइल्स लगाई हैं?
हाँ बच्चों, अभी इस दीवार का थोड़ा सा काम बाकी है।
यह तो बहुत अच्छा पैटर्न है।
हाँ, पर टाइल्स को सावधानी से लगाना पड़ता है। टाइल लगाते वक्त हमें यह ध्यान में रखना होता है ताकि पैटर्न खराब ना हो।
ओह, जैसे हम पेंटिंग करते वक्त ध्यान रखते हैं।
हाँ तो महक, तुम इस पैटर्न को ध्यान से देखो और बताओ कि आगे मैं इस टाइल को कैसे लगाऊं, सीधा या ऐसे लेटा हुआ?
ऐसे सीधा।
नहीं, लेटा हुआ।
एकदम सही।
और फिर ये वाला टाइल।
बहुत खूब। देखो, यह पैटर्न पूरा हो गया। अब हम इसको सूखने देते हैं।
बच्चों, मुझे झंडा फहराने के खंबे के चारों ओर गोल आकार में टाइल्स लगानी है। क्या तुम दोनों मेरी मदद करोगी?
सच्ची, हम भी टाइल लगा सकते हैं।
तुम मुझे टाइल से पैटर्न बना दो, मैं लगा दूंगा, नहीं तो तुम्हारे यूनिफॉर्म गंदे हो जाएंगे।
पहले लाल टाइल का एक घेरा।
इस तरह।
हाँ।
फिर सफेद टाइल्स को इनके साथ ऐसे लगाइए।
उसके बाद
फिर पिताजी, आप काले टाइल्स को सफ़ेद टाइल्स के बीच पे लगा दीजिए।
यह तो तुमने बहुत अच्छा पैटर्न सोचा।
और लास्ट घेरा फिर से लाल टाइल्स का बना सकते हैं।
अरे, तुम दोनों ने कितना सुंदर डिजाइन बना दिया है इन टाइल्स से। बच्चों, देखो, खुशी और महक ने टाइल्स से कितना सुंदर पैटर्न बनाया। आप वीडियो को रोककर कुछ और ऐसे पैटर्न्स के बारे में सोच सकते हो। बच्चों, आपको स्कूल की दीवारें पसंद आईं?
चाचा जी, आपने स्कूल की दीवारों को कितना रंगीन बना दिया है।
मैंने सोचा तरह-तरह के ये पैटर्न आप सबको अच्छे लगेंगे।
आपने यहाँ तीन तरह के टाइल्स का उपयोग किया है।
लंबे वाले साइड में
बीच में यह चार एक साथ।
और दो दो करके ये वाले टाइल्स उनकी साइड में।
इस वीडियो में हमने सीखा टाइल पैटर्न को पहचानना और पैटर्न में अलग-अलग टाइल्स को पहचान कर पैटर्न को आगे बढ़ाना।